हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? आपने टाइटल पढ़ा होगा कि यदि आप टीजीटी या पीजीटी इंग्लिश की तैयारी कर रहे हैं तो आप कहीं गलती तो नहीं कर रहे। डियर फ्रेंड्स, जब भी हम टीजीटी पीजीटी इंग्लिश या किसी एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं तो उसके लिए एक स्ट्रैटेजी को फॉलो करना बहुत ज़रूरी होता है, और वो स्ट्रैटेजी कभी भी अकेले या दो चार स्टूडेंट्स के साथ बैठकर बनाई तो जा सकती है, लेकिन उतनी बेहतर तरीके से फॉलो नहीं होती। वही स्ट्रैटेजी जब एक बड़े ग्रुप में फॉलो की जाती है तो फिर वो बहुत बेहतर तरीके से फॉलो भी होती है और उसके बहुत फ्रूटफुल रिजल्ट्स भी आते हैं। आप सभी के पास अपनी टीजीटी इंग्लिश या पीजीटी इंग्लिश की तैयारी करने के लिए source material, books, guides, text books ज़रूर उपलब्ध होंगी और आप डेली तीन से चार घंटे उन बुक्स के साथ तैयारी भी करते होंगे। लेकिन कभी आपका मन करता होगा तो कोई बुक उठा लेते होंगे, कभी आपका मन करता होगा तो कोई टॉपिक पढ़ने लगते होंगे। इस तरीके से टीजीटी पीजीटी इंग्लिश की तैयारी करने को मिस्टेक कहते हैं। यही गलती है जो आप कर रहे हैं। उसके लिए एक नियम बनाया है मैंने कि हम टीजीटी या पीजीटी इंग्लिश की तैयारी जो है 150 सेक्शन में बांटते हैं। 150 लेक्चर्स में हम उनकी तैयारी करते हैं। 75 लिटरेचर के सेक्शन को बांट लेते हैं और 75 पार्ट्स में ही ग्रामर के सेक्शन को बांट लेते हैं। टीजीटी और पीजीटी दोनों के लिए टीजीटी के सेक्शन थोड़े छोटे होंगे, पीजीटी के सेक्शन थोड़े से बड़े होंगे। अब टीजीटी इंग्लिश में जो लिटरेचर का सेक्शन है उसे 75 पार्ट्स में बांटते हैं और उन 75 पार्ट्स में सभी राइटर्स के सभी वर्क्स को एक-एक दिन देते हैं और लिटरेरी टर्म्स को कंबाइन करके जो लगभग एक जैसे होते हैं, चाहे असाइड है, सॉलिलकी है, इन सबको एक ही दिन में कवर करते हैं और हर टॉपिक पर शाम को 30 एमसीक्यूज डिस्कस करते हैं, टेस्ट लेते हैं आपका उन 30 एमसीक्यूज के थ्रू, ताकि आप ये समझ सकें कि आज आपने कितनी तैयारी की है और कहाँ आपसे मिस्टेक हो रही है, कौन सी चीज़ें ऐसी हैं जो आपसे मिस हो गई। डियर फ्रेंड्स, आप उन 30 एमसीक्यूज और वो टॉपिक जो मैंने बनाया है 150 सेक्शन में उस दिन के लिए, उसे तैयारी करने के लिए आपको एक से दो घंटा लगेगा और आपकी प्रेपरेशन उस टॉपिक की अच्छे से हो जाएगी। बचे हुए दो घंटे, क्योंकि आप चार घंटे मिनिमम तैयारी करते होंगे, बचे हुए दो घंटे में आप अपने मन के हिसाब से जो आपको पढ़ना है वो आप पढ़ें।
इस तरीके से आप लगभग फोर आवर्स पर डे तैयारी करें। जो आपने दो घंटे एक्स्ट्रा पढ़ा है TGT PGT English के लिए उस दिन, वो सेवन डेज के बाद जैसे ही संडे आएगा आपका मॉक टेस्ट लेंगे 125 एमसीक्यूज़ का। अब उस मॉक टेस्ट को देने के बाद आपको ये भी पता चल जाएगा कि ओवरऑल आपकी तैयारी कैसी चल रही है। और जो मॉक टेस्ट का लेवल होगा वो इजी नहीं होगा, एक स्टैंडर्ड तरीका होगा उसका, जिससे कि आपको इंस्पायर भी किया जा सके, मोटिवेट भी किया जा सके कि हाँ अभी आपको और बहुत सारा पढ़ना है। और ये वो तरीके हैं जो अपनाए जा रहे हैं तैयारी के TGT PGT English के, ताकि आपकी तैयारी निरंतर चलती रहे, आपकी तैयारी रोके ना, आप कहीं पर डिप्रेस ना हो, आप कहीं अकेले ना पड़ जाएं। इसीलिए ये ग्रुप बनाया गया है और इस ग्रुप को बनाकर तैयारी की जा रही है। और बहुत सारी जानकारियां हैं जो कि आपको इस ग्रुप में आने के बाद ही दी जाएंगी। इसका मतलब सीधा है डियर फ्रेंड्स कि अगर आप एक दिन भी देर करते हैं तो आपका एक टॉपिक छूट जाता है। इसके कहने का सीधा सा मतलब है कि हमने ये तैयारी एक अक्टूबर से प्रारंभ की थी, तो आप पहले से ही लगभग तीस दिन लेट हो चुके हैं। इसीलिए आप जितना बेहतर, जितना जल्दी हो सके अपनी बेहतर तैयारी के लिए हमारे साथ आज ही जुड़े। अगर आप एक दिन भी लेट करते हैं तो ये मान के चलिए कि आप अपनी उन 150 सेक्शंस में एक पार्ट लेट हो जा रहे हैं, जिसकी पढ़ाई करने के लिए आपको एक से दो घंटा एक्स्ट्रा पढ़ना होगा। अर्थात पिछले 30 दिनों में आप 60 घंटे की पढ़ाई जो है, 60 आवर्स की पढ़ाई जो है वो आपकी छूट चुकी है, जिसको करने के लिए आपको 60 आवर्स और लगाने होंगे। तो डियर फ्रेंड्स, जो व्हाट्सएप ग्रुप है हमारा तैयारी के लिए बना हुआ, उसका लिंक इस आ, के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। वहाँ आप जाएं और हमारा ग्रुप ज्वाइन करें। और जो हमारा डेली टेस्ट है शाम को छः बजे से टीजीटी का और सात बजे से पीजीटी का, उस डेली टेस्ट का हिस्सा बने। टॉपिक्स आपको पहले से पता होते हैं कि किस दिन किस टॉपिक को लेकर टेस्ट होगा, किस दिन हमें किस टॉपिक की तैयारी करनी है। उससे रेलिवेंट मटेरियल्स के लिए हमारी बुक्स आपके पास उपलब्ध होंगी। यदि नहीं है तो नोट्स आपको दिए जाएंगे, भेजे जाएंगे उस ग्रुप में, और वो बुक्स हैं तो आप उन बुक्स के तहत ही तैयारी कर सकते हैं। तो ये वो बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी है जो मुझे आपको देनी थी, और उम्मीद है अगर आप सीरियसली तैयारी कर रहे हैं टीजीटी या PGT English की, तो आप हमारे उस ग्रुप का हिस्सा ज़रूर बनेंगे और अपनी तैयारी जो है उसको ज़ोर शोर से आगे बढ़ाएंगे। So thank you friends, thank you very much.